Hello friends, welcome back to our channel Stitch by Radhika. उम्मीद करूँगी आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज की इस वीडियो में हम umbrella plazo की cutting और stitching करना सीखेंगे, स्टेप बाय स्टेप समझेंगे। तो सबसे पहले हमें इसके लिए मेज़रमेंट चाहिए होगा। तो यहाँ पे हमें तीन मेज़रमेंट चाहिए होते हैं। लेंथ का मेज़रमेंट होना चाहिए, कमर का और बैक का। तो ये तीन मेज़रमेंट चाहिए। इसी के साथ हम umbrella plazo की cutting और stitching करेंगे। तो गाइज़, अगर आप वीडियो पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मैंने यहाँ पे जो है ये ढाई मीटर का फैब्रिक लिया हुआ है एंड ये ढाई मीटर के फैब्रिक को हम इस तरीके से पहले डबल फोल्ड करके रख लेंगे। तो यहाँ पर मैंने इस तरीके से डबल फोल्ड कर लिया है। एक साइड जो है इसकी बंद होगी, बाकी तीन साइड इसकी ओपन होंगी। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, इस तरीके से आप चाहे तो यहाँ पे उंगली रख सकते हैं, नहीं तो आपको इस तरीके से डायरेक्ट पकड़ना है और इस कोने को इस कोने से मिला लेना है। तो ये जो है आपको इस तरीके से समोसे की शेप में जो है ये आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर जो है अब आपको इस तरीके से इस पर मेज़रमेंट लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहले जो भी बीच में सिलवटे वगैरह हों उनको आप निकाल दीजिए। बिल्कुल प्लेन होना चाहिए फैब्रिक, अदरवाइज़ ऊपर नीचे हो सकता है। अब जहाँ से ये ट्रायंगल बनना स्टार्ट हुआ है यहाँ पर हम मेज़र करेंगे। कमर का फोर पार्ट लेना है, प्लस उसमें डेढ़ से दो इंच हम लूजिंग लेंगे क्योंकि हम ऊपर इलास्टिक डालने वाले हैं। तो यहाँ पे कमर का मेज़रमेंट है थर्टी फाइव इंच, जिसका फोर पार्ट करने पे आएगा यहाँ पे एट पॉइंट सिक्स इंच, जिसमें हम दो इंच की लूजिंग लेंगे। तो यहाँ पे टोटल हम यहाँ पे साढ़े दस इंच लेंगे, ठीक है। तो साढ़े दस इंच जहाँ पर भी आ रहा है हमने वहाँ पे मार्क कर लिया है। अब ऊपर से ये तेरह इंच पे आ रहा था, तो तेरह इंच जो है हम पूरी गोलाई में मेज़र कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने पूरी गोलाई में तेरह इंच पे मेज़र कर लिया है। अब हम यहाँ पे लेंगे आसन का मेज़रमेंट। तो आसन का मेज़रमेंट लेने के लिए जो हमारा बैक का फोर पार्ट लेंगे, तो बैक यहाँ पे फोर्टी है, तो फोर पार्ट आएगा इसका टेन इंच। अब इसमें हमें दो इंच लूजिंग लेनी है, तो यानी हमें यहाँ पे जो है वो ट्वेल्व इंच पूरा लेना है। अब एक इंच हमारा ऊपर इलास्टिक का है तो वो भी हम इसमें ऐड कर लेंगे। तो इस तरीके से हम इंच टेप को रखेंगे, एक इंच हमारा ऊपर निकाल के, और टोटल जो है यहाँ पे इस तरीके से हमारा बारह इंच मेज़र कर लेंगे। अगर आप डायरेक्ट लेंगे तो आप यहाँ पे बारह में से एक इंच इलास्टिक का माइनस करके टोटल ग्यारह इंच ले लेंगे। तो मैंने यहाँ पे इलास्टिक के साथ ऊपर का निकाल के रखा है, तो टोटल मैंने बारह इंच मेज़र कर लिया है। अब यहाँ से जो है हम इस तरीके से डेढ़ इंच अंदर के लिए निशान लगाएंगे एंड ऊपर से जो है किनारे से बिल्कुल इस तरीके से इस लाइन को स्ट्रेट कर लेंगे। एंड यहाँ पे हमें बिल्कुल हल्की सी गोलाई देनी है, बहुत ज़्यादा गहराई नहीं देनी है। तो इस तरीके से हम जो है यहाँ पे गोलाई दे देंगे। अब हम यहाँ पे जो लेंथ है उसको मेज़र करेंगे। तो हमारे यहाँ पे जो रेडी लेंथ है वो थर्टी फोर इंच है। एक इंच हम यहाँ पे मार्जिन लेंगे क्योंकि हमें नीचे दबाने के लिए भी चाहिए और ऊपर भी चाहिए। तो हम यहाँ पे पैंतीस इंच पे पूरी गोलाई में मार्क करेंगे।
तो इस तरीके से हम जो है इंची टेप को पूरी गोलाई में इस तरीके से लेते हुए थर्टी फाइव इंच पे मार्क कर लेंगे। यहाँ पर आप ऊपर देख सकते हैं मैं एक इंच जो इलास्टिक है उसको ऑलरेडी निकाल के रखा हुआ है। अगर आप इस तरीके से नहीं निकाल रहे हैं, डायरेक्ट आप मेज़र कर रहे हैं, तो एक इंच आप इलास्टिक का माइनस कर दीजिएगा। तो मैंने जो यहाँ पे थर्टी फाइव मेज़र किया हुआ है वो इलास्टिक को ऊपर निकाल के मेज़र किया है, ठीक है। अब जो हमने निशान लगाए हैं इस तरीके से हम उसकी cutting कर लेंगे। तो सबसे पहले हम गोलाई की जो हमने कमर वाला मेज़रमेंट था उसकी cutting की है, then हम आसन की cutting करेंगे और उसके बाद जो हमने लेंथ का मार्क किया था उस पूरी गोलाई की हम cutting कर लेंगे। तो इस तरीके से हमने यहाँ पे जो cutting है उसको कर लिया है। अब यहाँ पर आप साइड में देख सकते हैं यहाँ पे हमारा जॉइंट आया था जो हमारा फैब्रिक कम पड़ा था। तो इस तरीके से बचे हुए फैब्रिक को हम पलट के रखेंगे और जो हमारा जॉइंट है उसी जगह पे हम इसको रख के उसी शेप में हम इसकी cutting कर लेंगे। तो इस तरीके से ये हमारा जो है यहाँ पे जॉइंट आ जाएगा साइड में। अब हम जो है इसकी करेंगे stitching. तो सबसे पहले जो हमारा जॉइंट आया है इसी को हम stitch करेंगे। तो हमने यहाँ पे जो हमारा plazo है इसको सीधा रखा है एंड इस जॉइंट को हम इस तरीके से उल्टा करके रखेंगे एंड इसको सिलाई लगाएंगे, then हम इसको सीधा कर लेंगे और इसके बाद हम इसके ऊपर एक टॉप stitch ज़रूर लगाएंगे। तो इस तरीके से हमने जो है इसको stitch कर लिया है। सेम ऐसे ही हमने दूसरे वाली साइड का जॉइंट भी stitch कर लिया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दोनों साइड के जो जॉइंट थे हमने इसको stitch कर लिया है। अब यहाँ पर हम एक बार चेक कर लेंगे हमारी लेंथ, क्योंकि जॉइंट जो है ऊपर नीचे ना हो गया हो, तो इसलिए हम एक बार लेंथ को जो है दोबारा से चेक कर लेंगे। अब हमने यहाँ पे जो है आसन को stitch करना है। तो इस तरीके से हमने जो है plazo को ओपन करके रखा हुआ है एंड दोनों साइड से हम जो है इस तरीके से आसन को stitch करेंगे। आसन पे जो है आपको डबल सिलाई लगानी है और इस तरीके से आपको दोनों साइड ही डबल सिलाई लगा के आसन को stitch करना है। तो यहाँ पर जो है हमने आसन पे सिलाई लगा ली है। अब इसको हम इस तरीके से ओपन करके रखेंगे एंड जो इलास्टिक है वो हम सबसे लास्ट में लगाएंगे। एंड यहाँ पर हमें करना क्या है, जो हमने अभी आसन stitch किए हुए हैं इनको हम बिल्कुल बराबर करके पकड़ेंगे इस तरीके से। आसन जो है वो इधर उधर नहीं होना चाहिए। अब पूरी नीचे तक जो है हम सिलाई लगा के इसको कंप्लीट करेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने जो सिलाई है इसकी इस तरीके से लगा ली है, पूरी नीचे तक लगानी है और आप आसन से ही स्टार्ट कीजिएगा। इसके बाद हम यहाँ पे ज्वाइन करेंगे इलास्टिक को। तो मैंने यहाँ पे इस तरीके से ये फैब्रिक लिया हुआ है। इसकी जो चौड़ाई है वो यहाँ पे हमें कमर के अकॉर्डिंग रखनी है एंड जो इसकी लेंथ है वो यहाँ पर है थ्री इंच यानी तीन इंच। तो यहाँ पे इस तरीके से जो इसकी चौड़ाई है वो हम यहाँ पे मेज़र करेंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक हम कट कर देंगे।
अब जो है हमें यहाँ पे इसको इस तरीके से अंदर से stitch करना है एंड बाहर की तरफ को हम इसको पलट के लगाएंगे। तो हम इस तरीके से जो है इसको अंदर की साइड से stitch करेंगे। तो यहाँ पर जो है मैंने इस तरीके से इसको stitch कर लिया है। अब हमने यहाँ पे ली है इलास्टिक, इसको मैंने गोलाई में stitch कर लिया है। एंड जो हमारी कमर का जो मेज़रमेंट है मैंने इसको उससे चार इंच कम लिया है। कमर थी हमारी थर्टी फाइव इंच, तो मैंने यहाँ पे चार इंच कम यानी कि थर्टी वन जो है लिया हुआ है। इसके बाद जो है हमने जो फैब्रिक को पलट के रखा हुआ था इस तरीके से हम इसको सीधी साइड इलास्टिक को अंदर से डालते जाएंगे एंड यहाँ पर इसको stitch करते जाएंगे। तो यहाँ पर जो इलास्टिक है वो stitch हो चुकी है। उसके बाद हम एक बार इसके ऊपर टॉप stitch लगा के इसको कंप्लीट करेंगे। इससे हमारी जो गैदर्स हैं वो भी सेट हो जाएंगी एंड इलास्टिक जो है इधर उधर फोल्ड भी नहीं होगी। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से हमने इलास्टिक को एडजस्ट कर दिया है। तो यहाँ पर हमारी इलास्टिक लग चुकी है एंड ये रहा इसका फाइनल लुक। एंड लास्ट में मैंने जो है नीचे से हाफ इंच जो है वो फोल्ड कर दिया था। एंड इस तरीके से हमारे plazo की cutting और stitching कंप्लीट होती है। उम्मीद करूँगी गाइस आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब। Okay bye.